Hello everyone, welcome back to my channel. So आइए आज की इस वीडियो में हम क्लास टेंथ का chapter number first real number का एक्सरसाइज 1.3 इस वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। ओके, इससे पहले हम लोगों ने दो एक्सरसाइज कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें कि एक्सरसाइज 1.1 एंड 1.2 था। आज की इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 1.3 इस वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। अगर आपने इससे पहले वाले प्रीवियस एक्सरसाइज नहीं देखा तो लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पे जाकर के आप इससे प्रीवियस एक्सरसाइज देख सकते हैं। ओके, तो फिलहाल आज की इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 1.3 इस वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं और एक्सरसाइज 1.3 में इस टाइप के क्वेश्चंस आपके बोर्ड एग्जाम में हर बार पूछे जाते हैं, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये एक्सरसाइज आपके लिए। ओके, ये कम से कम थ्री मार्क्स से फाइव मार्क्स तक आपको एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। ओके, जैसे आप देखिए पहला क्वेश्चन दिया हुआ है कि सिद्ध कीजिए कि रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। ओके, यानी कि रूट फाइव एक इरेशनल नंबर है, इसे आपको प्रूव करना है। ठीक है, तो जब भी आपको कोई रूट वाला नंबर या कोई भी नंबर हो, अगर वो, वो परिमेय संख्या आपको बोले सिद्ध करने के लिए, ठीक है, तो आपको करना क्या है, जो नंबर को बोल रहा है वो परिमेय संख्या सिद्ध करने के लिए उस नंबर को जस्ट इसके उल्टा, जस्ट इसके अपोजिट मान लेना है। तो हम यहाँ पे मान लेंगे कि माना रूट फाइव एक परिमेय संख्या है। ठीक है, क्या करना है, जस्ट इसके अपोजिट मान लेना है। ठीक है, तो यहाँ से मेरा सोल्यूशन स्टार्ट होता है। ओके, हम मान लेंगे माना रूट फाइव एक परिमेय संख्या है, ये मान लिए हम लोग। ओके, परिमेय संख्या है, ये मान लिया। ओके, अब हम लोग जानते हैं अगर कोई नंबर परिमेय नंबर है, परिमेय संख्या है, तो उसे क्या होना चाहिए, उसे p बटा q के फॉर्म में होना चाहिए, यानी कि p बटा q के रूप में होना चाहिए। ओके, अब p बटा q के जगह पे कोई और भी वेरिएबल आप ले सकते थे, जैसे कि आप बी, बी बटा सी भी ले सकते थे, ओके, ए बटा बी भी ले सकते थे, सी बटा डी भी ले सकते थे, कोई भी वेरिएबल ले सकते थे, बट कंडीशन एक ही होगा सब में, है ना। जहाँ कंडीशन सब में एक ही होगा कि नीचे वाला जो नंबर होगा, नीचे वाला जो डिनोमिनेटर में जो कि नंबर होगा, यानी कि जो हर में जो हो, जो भी संख्या होगा वो कभी भी नेवर इक्वल टू जीरो, यानी कि जीरो के बराबर कभी नहीं होना चाहिए, नॉट इक्वल टू जीरो, है ना, क्यू कभी जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। और जहाँ एवं एवं पी और क्यू, पी और क्यू एक सह अभाज्य संख्या होना चाहिए, है ना, सह अभाज्य संख्या है। ठीक है, जहां कंडीशन क्या है जी, जहां कंडीशन है q not equal to zero एवं p और q एक सह अभाज्य संख्या है, ये कंडीशन है, यानी कि को प्राइम नंबर। ओके, अब यहाँ पे हम लोग समझेंगे कि को प्राइम नंबर आखिर कहते किसको है, है ना। पहले हम लोग यहाँ पे इस इस डाउट को पहले हम क्लियर कर लेते हैं कि सहअभाज्य संख्या कहते किसको है, ठीक है। तो यहाँ पे एग्जांपल हम दो एग्जांपल ले रहे हैं, आप समझिएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल लिए दो तीन बटा दो, ये क्या है पी बटा क्यू के रूप में है और Q not equal to zero है, ठीक है, ओके, क्यू जीरो के बराबर नहीं है, ओके। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि इसमें ऐसा कौन सा नंबर है जो कि इन दोनों को विभाजित कर रहा है। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि सिर्फ एक ही एक ऐसा नंबर है, एक ही सिर्फ एक ऐसा नंबर है जो कि इन दोनों नंबर को विभाजित कर रहा है। एक के अलावा कोई और नंबर है ही नहीं जो कि इन दोनों को विभाजित कर सके। इसके मतलब ये जो भिन्न है ये एक सहअभाज्य संख्या है, ओके। फॉर एग्जाम्पल दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं हम लोग, चार बटा छः, ओके। अब चार बटा छः देखिए एक से तो विभाजित होगा, ठीक है, अच्छी बात है। अब यहाँ देखिए दो भी एक नंबर है जो कि इन दोनों को विभाजित कर रहा है। देखा जाए तो दो भी एक नंबर ऐसा है जो कि इन दोनों को विभाजित कर रहा है। इसके मतलब एक के अलावा कोई और नंबर आ गया जो कि इन दोनों को विभाजित कर रहा है। इसका मतलब ये जो फ्रैक्शन है, ये जो भिन्न है, ये एक सहअभाज्य संख्या का भिन्न नहीं है, ओके। यानी कि अब आपका जो रूट फाइव है ना, रूट फाइव देखोगे, अगर रूट फाइव पाँच को विभाजित कर रहा है और क्यू को विभाजित कर रहा है, पी को भी विभाजित कर रहा है और क्यू को भी विभाजित कर रहा है, तो इसके मतलब कि ये एक परिमेय संख्या नहीं होगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग देखते हैं इसके आगे के स्टेप, ठीक है। अब यहाँ पे सहअभाज्य संख्या आप लोग समझ गए, यानी कि वैसा नंबर जो सिर्फ एक से ही दोनों नंबर को नंबर कटे, एक के अलावा कोई और नंबर होना ही नहीं चाहिए जो कि उन दोनों नंबर्स को विभाजित कर सके, उसे ही सहअभाज्य संख्या कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप समझ गए। अब आपको करना क्या है, इसका नेक्स्ट नेक्स्ट स्टेप आप यहाँ पे अपनाना है आपको। यहाँ पे लिखोगे आप दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करने पर, यानी कि स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड, ठीक है। यहाँ क्या क्या आपने दोनों तरफ वर्ग कर दिया, तो आइए वर्ग कर लेते हैं। तो रूट फाइव का वर्ग, वर्ग मतलब स्क्वायर ले लेते हैं दोनों तरफ इस तरह, है ना, पी बटा क्यू का भी स्क्वायर, ठीक है। अब स्क्वायर लेंगे तो रूट यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या यहाँ पे फाइव बचेगा, यहाँ बचेगा पी स्क्वायर बटा क्यू स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। इसे हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, वज्र गुणन करेंगे, ठीक है। आप यहाँ यहाँ चाहो तो वन रख सकते हो मान करके, ठीक है। अब यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, फाइव इंटू क्यू स्क्वायर, ये क्यू फाइव से मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये पी स्क्वायर वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो पी स्क्वायर ही रहेगा, ठीक है। इसीलिए यहाँ पे देखा जाए तो क्यू स्क्वायर बराबर क्या होगा, पी स्क्वायर बटा पाँच, ठीक है। ये गुना में है, पाँच था तो यहाँ पे भाग में आ गया, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप देखो, ओके, यहाँ पे आप क्या देखो, इसे हम मान लेते हैं समीकरण नंबर वन, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे क्यों माने अभी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो समीकरण वन यहाँ पे मान लिया हम इसको, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए पी स्क्वायर पाँच से क्या है, विभाजित है, पी स्क्वायर क्या है, पाँच से विभाजित है। तो यहाँ पे आप लिखोगे, यहाँ पे नीचे में जगह है क्या, लिख लेते हैं, चूंकि पी स्क्वायर कॉमा पाँच से विभाजित है, विभाजित है, इसीलिए P भी पाँच से विभाजित होगा, विभाजित होगा। ओके, अब यहाँ पे इसे समझ लो कि p स्क्वायर पाँच से विभाजित है तो p भी पाँच से विभाजित होगा, इसका क्या मतलब है। अब यहाँ पे आप देखो, बताना आप, पाँच का स्क्वायर हम ले लेते हैं, ठीक है, तो ये देखा जाए, ओके, और यहाँ पाँच ले लेते हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या है, <clears throat> ये जो p का स्क्वायर है, अगर जो हम इस पाँच को p मान लेते हैं तो यहाँ पे देखा जाए तो p स्क्वायर क्या है, पाँच से विभाजित है। ओके, अगर हम यहाँ से स्क्वायर हटा लेते हैं, ठीक है, क्या करते हैं, यहाँ से स्क्वायर हटा लेते हैं तो बचेगा क्या, सिर्फ पाँच बचेगा। ओके, यानी पाँच भी क्या होगा, पाँच से विभाजित होगा। यहीं पे ये कह रहा है कि अगर p स्क्वायर p से विभाजित है तो p भी क्या होगा, पाँच से विभाजित होगा। यानी कि आप स्क्वायर यहाँ से आप रिमूव कर लो, हटा भी लो, तब भी वो क्या होगा, पाँच से विभाजित होगा। यहाँ पे इसलिए मैंने यहाँ पे क्लियर लिख लिया, यहाँ आप समझ गए। आगे आप एक स्टेप और लिखना चाहते हो तो वो भी लिख सकते हो कि इसका मतलब है कि p का एक गुणनखंड पाँच है। देखो गुणनखंड है तभी तो कट रहा है ना। अब जैसे दस है, दस का गुणनखंड क्या क्या आएगा, दो पच्चीस दस। अब यहाँ पे दस को पाँच और दो के अलावा कोई और संख्या है जो काट सके, तीन का भी कटेगा नहीं कटेगा, जो गुणनखंड है उसी संख्या से कटेगा ना। इसका मतलब है कि p का एक गुणनखंड पाँच है तभी तो काटा है। तो आप यहाँ पे एक स्टेप चाहो तो लिख भी सकते हो, बट अगर नहीं भी लिखोगे तो चलेगा, आपने इतना लिख लिया काफ़ी है। ओके, इतना आपने लिख लिया। अब यहाँ पे आप नेक्स्ट स्टेप आपको अपनाना है। ओके, आपको करना क्या है, एक, एक स्टेप आपने बना लिया, ठीक है। अब यहाँ पे इसके बाद आपको करना क्या है, ये देखिए पी स्क्वायर पाँच से विभाजित है। ओके, अच्छी बात है, ये पी स्क्वायर पाँच से विभाजित है। अब कितने बार में विभाजित है हमको पता नहीं। जैसे आपको यहाँ पे दो कोई संख्या दे दिया जाता है चार, तो दो दूनी चार, ओके, कितने बार में विभाजित हुआ, दो बार में, दो बार में विभाजित हुआ ना। अब यहाँ देखिए पाँच जो है पी को विभाजित कर रहा है, अब कितने बार में विभाजित कर रहा है ये तो पता नहीं है, तो हम लोग मान लेंगे आर बार में विभाजित कर रहा है, या फिर हम लोग मान लेंगे एम बार में जो है फाइव जो है पी को विभाजित कर रहा है। ओके, कितना बार में कर रहा है हम लोग को पता नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग मान लेंगे, माना माना p equal to five m, ये देखिए ये दोनों मल्टीप्लाई होगा, एम बार में मान लेते हैं हम लोग क्या हो रहा है, विभाजित हो रहा है, तो यहाँ पे मान लेंगे p equal to five m. Okay okay, अब हम लोग क्या करेंगे, p का मान इस समीकरण में पुट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे p का मान समीकरण वन में रखने पर, वन में रखने पर। ओके, तो समीकरण वन क्या था मेरा, Q square equal to P square बटा पाँच था। ओके, तो क्यू स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, पी इक्वल टू कितना माने फाइव एम, यानी कि फाइव एम का स्क्वायर बटा फाइव। ओके, यानी कि क्यू स्क्वायर इक्वल टू क्या आ गया, पच्चीस बटा एम स्क्वायर बटा पाँच। अब ये कट जाएगा पच्चीस पच्चीस। ओके, यानी कि क्यू स्क्वायर इक्वल टू क्या आ गया है, फाइव एम स्क्वायर, ये आ गया आपका। अगर आप इस फाइव को इस साइड लेते आओ, ओके, अब देखिए हम क्या करेंगे, एम स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, एम स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, क्यू स्क्वायर बटा पाँच हो जाएगा। ओके, ये फाइव एम के साथ क्या है, गुना में है, तो एम के साथ गुना में है तो इसे हम एम से अलग करेंगे तो ये क्यू के साथ जो आएगा तो ये भाग में आ जाएगा। ठीक है, गुना का जस्ट अपोजिट भाग में चला जाता है बराबर के, अगर जो बराबर के एक्सचेंज करते हैं तो। ओके, तो ये आपने लिख लिया। अब यहाँ पे आप देखिए, अब यहाँ पे आप देखिए, आप ही बताइए कि क्यू स्क्वायर, ये जो है क्यू स्क्वायर पाँच से विभाजित हो रहा है, क्यू स्क्वायर क्या हो रहा है, पाँच से विभाजित हो रहा है। तो यहाँ पर आप लिखोगे चूंकि क्यू स्क्वायर क्यू स्क्वायर पाँच से विभाजित है, विभाजित है, इसीलिए क्यू, क्यू भी पाँच से विभाजित होगा। यहाँ पे समझाने की जरूरत नहीं है, हम आपको समझा चुके हैं, एक कंडीशन में यहाँ पे आपको समझा चुके हैं। ओके, विभाजित होगा, ठीक है, ओके, ये आप समझ गए। अब हमको आप बताइए, P भी पाँच से विभाजित है, पाँच से विभाजित है, P भी पाँच से विभाजित है और Q भी पाँच से विभाजित है, है कि नहीं? दोनों देखिए पाँच से विभाजित है कि नहीं, आप बोलो है कि नहीं। अभी हमने सह अभाज्य संख्या में जाना था कि सह अभाज्य संख्या उससे कहते हैं जो कि सिर्फ एक से ही वो दोनों संख्या कटे। अब यहाँ पर देखिए P भी पाँच से कट रहा है और Q भी पाँच से कट रहा है, इसका मतलब है कि ये एक सह अभाज्य संख्या का नेचर का ये नंबर नहीं है, है ना। यानी कि इसलिए हम कहेंगे यहाँ पे अतः हमारी मान्यता गलत है, अतः हमारी मान्यता, हमारी सोच, हमारा मानना, आप जैसे चाहो लिख सकते हो, अतः हमारी मान्यता गलत है, गलत है। रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। ओके, अपरिमेय संख्या है, ये आपका क्या हो गया, सिद्ध हो गया। यहाँ पे लिख दोगे सिद्ध हो गया।
सिद्ध हो गया, या फिर आप इंग्लिश में लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो प्रूव्ड। ओके, यानी कि अब ये फाइनल हो चुका है। ओके, मैं सिद्ध कर चुका हूँ, ठीक है। अब इसी तरह आप रूट फाइव के जगह रूट टू निकालना चाहते हो तो रूट टू बना लेना, इसी तरह बनाना चाहते हो रूट थ्री तो रूट थ्री बना लेना, है ना। बस वो क्या होगा, फिर p और q क्या हो जाएगा, थ्री पे बनाओगे तो p क्या होगा, थ्री से भी विभाजित होगा और फिर q भी थ्री से विभाजित होगा। इसका मतलब ये भी एक सहअभाज्य संख्या का मतलब भिन्न नहीं है, इसका मतलब इसे भी p बटा q के रूप में नहीं लिखा जा सकता है। इसका मतलब रूट थ्री भी क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। इसी प्रकार रूट टू पे भी वर्क कर लेना, कोई भी नंबर हो, रूट, रूट सेवन पर भी वर्क कर लेना, ठीक है। तो इस प्रकार आपको एक आपने बना लिया इस टाइप के क्वेश्चन, तो इस टाइप के जितने भी नंबर्स आपको आ जाएंगे रूट के अंदर, तो आप इजिली आप इस कॉन्सेप्ट में बना सकते हो, ठीक है। तो इस प्रकार I hope आपको समझ में आ गया हो, ठीक है। तो चलिए अब इसी का हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ओके, सो इसे आप लिखो। चलिए इस एक्सरसाइज का next question, question number two है, बोल रहा है कि सिद्ध कीजिए कि three plus two root five एक अपरिमेय संख्या है। तो आपको करना क्या है, जस्ट इसके अपोजिट मान लेना है। तो आप लोग यहाँ पे सॉल्यूशन यहाँ पे लिख दोगे आप, हल हिंदी में लिख लोगे हल यानी कि सॉल्यूशन। यहाँ पर हम लिख, लिख लेंगे माना, माना three plus two root five एक परिमेय संख्या है। क्या मान लेंगे इसे, परिमेय संख्या मान लेंगे, ठीक है। ओके, चलिए मैंने मान लिया परिमेय संख्या है, ठीक है। अगर ये परिमेय संख्या है तो इसे क्या होना चाहिए बताइए, three plus two root five को होना चाहिए क्या, इसे पी बटा क्यू के रूप में होना चाहिए, यानी कि पी बटा क्यू के फॉर्म में होना चाहिए, ठीक है। जहां कंडीशन है हम लोग जानते हैं, जहां कंडीशन है भाई, जो आपका नीचे में जो नंबर है यानी कि क्यू जो हमारा नंबर है ये कभी भी जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, यानी कि q not equal to zero, एवं, एवं पी और क्यू, पी और क्यू एक सह अभाज्य संख्या, एक सह अभाज्य संख्या है। क्या है ये, सह अभाज्य संख्या है, यानी कि को प्राइम नंबर है। ओके, सह अभाज्य संख्या क्या होता है, सह अभाज्य संख्या किसको बोलते हैं, यानी कि वह नंबर, जैसे तीन बटा पाँच है, वह नंबर जो कि एक ही वो नंबर हो जिसको, जिसको कि इन दोनों को विभाजित करे, है ना, एक के अलावा कोई और नंबर नहीं होना चाहिए जो कि इन दोनों को विभाजित कर सके। जैसे मैं यहाँ पे आठ बटा चार, ओके, आठ बटा चार देखिए एक से दोनों विभाजित हो रहा है, यहाँ तक ठीक है, लेकिन दो भी एक नंबर है जो कि इन दोनों को विभाजित कर रहा है। इसके मतलब ये क्या है, एक पी बटा क्यू के फॉर्म में नहीं है, क्योंकि एक के अलावा कोई और नंबर है जो कि इन दोनों को विभाजित कर रहा है, ठीक है। इसका मतलब ये सह अभाज्य संख्या नहीं है, ये एक सह अभाज्य संख्या है क्योंकि एक ही वो नंबर है जो कि इन दोनों को विभाजित कर रहा है, एक के अलावा कोई और नंबर है ही नहीं जो कि इन दोनों नंबर को विभाजित कर रहा है, ठीक है। सह अभाज्य संख्या इसी को कहते हैं, ठीक है जी। चलिए सह अभाज्य संख्या समझ गए, ओके। अब यहाँ पे आप देखिए अब यहाँ पे आप देखिए बोल रहा है, अब यहाँ पे आप देखिए करिएगा क्या, देखिए ये थ्री क्या है यहाँ पे प्लस में, कुछ नहीं तो क्या है प्लस में, तो हम क्या करेंगे इस प्लस को दिखाना नहीं है, ठीक है, बस मैंने आपको समझाने के लिए दिखा दिया, ठीक है। अब हम करेंगे क्या, टू रूट फाइव को हम इसी साइड रख लेते हैं, इसी साइड रख लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए पी बटा क्यू और ये प्लस थ्री है तो उस साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा, होगा कि नहीं, माइनस थ्री हो जाएगा। या फिर आप चाहो तो इसे इस तरह भी लिख सकते थे कि माइनस थ्री प्लस पी बटा क्यू, आपकी मर्जी, जिस तरह आप सजाना सजा कर लिखना चाहते हो लिख लो, ओके। क्योंकि पी के सामने कुछ नहीं तो क्या है, प्लस साइन है तो प्लस साइन आ गया, थ्री के सामने माइनस साइन है तो माइनस साइन आ गया, आपकी मर्जी जैसे चाहो आप सजा करके लिख सकते हो, ठीक है। तो ये ज़्यादा बेहतर रहता है, इस तरह लिखो आप, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर देखिए रूट फाइव बराबर, ओके। अब यहाँ पर देखिए दो के नीचे कुछ नहीं तो क्या है, एक मान के चलते हैं हम लोग, आपको दिखाना नहीं, मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। कुछ नहीं तो क्या है, एक है, इसका मतलब ये क्या है, गुना के रूप में है ना, गुना के रूप में तो ये भाग के रूप में उधर जाएगा तो भाग के रूप में हो जाएगा, यानी कि दो बटा एक है तो एक बटा दो हो जाएगा, ठीक है, एक बटा दो इंटू पी बटा क्यू माइनस थ्री, इस तरह लिख सकते हैं। ये आपको दिखाना नहीं है, ठीक है, वैसे दिखा दोगे तो गलत नहीं होगा, बट ना ही दिखाओ तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि मिस्टेक करोगे तो कुछ और नंबर देखने में लग गया, कुछ और नंबर थोड़ा सा भी आपका विजिबिलिटी अगर जो अच्छा नहीं रहा तो आपका नंबर कट सकता है, ठीक है, ओके। तो ये आपने लिख लिया। अब यहाँ पे हम एक बात हमें बताओ, रूट फाइव क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। तो याद रखिएगा कि अपरिमेय संख्या कभी भी परिमेय संख्या के बराबर नहीं हो सकता है, ओके। यानी कि यहाँ पर आप लिखोगे अपरिमेय संख्या, क्योंकि रूट फाइव क्या है, अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, ओके। अब यहाँ पे देखिए कोई नंबर नहीं है जो कि रूट में है, यहाँ पे ऐसा कोई भी नंबर नहीं है, इस साइड राइट साइड बराबर के राइट साइड में ऐसा कोई नंबर है ही नहीं जो कि रूट में है, है ना, है ना। इसका मतलब ये क्या है, सभी के सभी पूर्णांक है, सभी के सभी क्या है ये नंबर्स, इस साइड जितने भी नंबर है इसका मतलब ये सभी के सभी नंबर क्या है, एक पूर्णांक के रूप में है, इसका मतलब ये एक परिमेय संख्या है। तो यहाँ पर लिखेंगे बराबर नोट बराबर नोट इक्वल टू परिमेय संख्या, है ना, परिमेय संख्या, ओके। यानी कि वो परिमेय संख्या कभी बराबर नहीं हो सकता है परिमेय संख्या का, क्योंकि रूट फाइव वो परिमेय संख्या है और ये सभी पूर्णांक है, यानी कि ये सभी के सभी क्या है, परिमेय संख्या है। तो यहाँ पे आपको लिख देना है कि वो परिमेय संख्या नोट इक्वल टू परिमेय संख्या है ना, या और बेहतर से लिखना चाहते हो तो लिख देना, लिख देना। वैसे इतना भी लिख दोगे तो काम चलेगा। वैसे आप ऐसे भी लिख सकते थे कि हम जानते हैं कि वो परिमेय संख्या कभी परिमेय संख्या के बराबर नहीं होता है, बस इसको मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिख लिया, ओके। चलिए इतना में काम चल जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप लिखोगे अतः, हो गया आपका काम हो गया, अतः हमारी मान्यता गलत है, हमारी सोच, हमारी मान्यता, हमारा मानना क्या है, बिल्कुल गलत है, गलत है।
Okay, three plus two root five एक अपरिमेय संख्या है। क्या है? एक इरेशनल, इरेशनल नंबर है। ये सिद्ध हो गया आपका, यानी कि प्रूफ हो गया, ठीक है, प्रूव्ड, प्रूव्ड हो गया मेरा। ओके, तो इस प्रकार क्वेश्चन नंबर टू मेरा कंप्लीट हो गया। चलिए इसी का आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसे आप लिख लो, ठीक है। अब चलिए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन जो कि लास्ट क्वेश्चन है और इसमें तीन क्वेश्चंस आपको दिए हुए हैं, ठीक है। पहला है, बोल रहा है क्वेश्चन बोल रहा है कि सिद्ध कीजिए कि निम्नलिखित संख्याएं अपरिमेय संख्या है, यानी कि जितने भी नंबर दिए हुए हैं ये आपको सिद्ध करना है कि एक अपरिमेय संख्या है। ओके, जैसे मैं पहला क्वेश्चन दिया हुआ है वन बटा रूट टू, ओके, तो ये एक अपरिमेय संख्या आपको सिद्ध करना है, ठीक है। तो पहला नंबर पहले हम लोग सोल्व करते हैं, सॉल्यूशन नंबर फर्स्ट, हल यहाँ से मैं स्टार्ट होता है। तो यहाँ पे मान लेंगे, माना माना वन बटा रूट टू एक परिमेय संख्या है। ओके, मैंने मान लिया कि ये क्या है भाई, एक परिमेय संख्या है, ठीक है। अब कोई भी नंबर परिमेय नंबर होता है, यानी कि कोई संख्या परिमेय संख्या होता है, तो उसका कंडीशन होता है भाई, जैसे वन बटा रूट टू हम परिमेय संख्या मान रहे हैं, तो कंडीशन होता, होता है कि ये बराबर होना चाहिए पी बटा क्यू के। जहाँ कंडीशन भी होता है, जहाँ कंडीशन है, जहाँ शर्त है कि क्यू कभी भी जीरो के बराबर नहीं होगा, एवं, एवं पी और क्यू, पी और क्यू एक सहअभाज्य संख्या है, एक सह अभाज्य संख्या है, ठीक है, ये इसका शर्त होता है। तभी वो नंबर क्या होना चाहिए, तभी वो नंबर परिमेय नंबर होगा, यानी कि परिमेय संख्या होगा, ठीक है। ओके, चलिए अब हम यहाँ पे देखते हैं, इसको हम क्या करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई कर ले, कर लेते हैं। इसे हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो रूट टू जो है ये पी से मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी रूट टू इंटू पी। अब ये क्यू वन से मल्टीप्लाई होगा तो बचेगा क्या, क्यू। ओके, अब ये पी देखिए गुना में है, तो इसे हम उस साइड कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा, रूट टू बराबर क्या हो जाएगा, ये यहाँ पे गुना में है तो भाग में चला जाएगा, यानी क्यू बटा पी, पी नीचे आ जाएगा, ये गुना में था भाग में आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि रूट टू क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। रूट टू क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या ओके कभी भी बराबर नहीं होता है परिमेय संख्या के, परिमेय संख्या के, क्योंकि p और q क्या है, एक पूर्णांक है। ओके, यानी कि ये क्या है, परिमेय संख्या है, और ये परिमेय संख्या है और ये अपरिमेय संख्या है। और हम लोग जानते हैं कि अपरिमेय संख्या कभी बराबर नहीं होता है परिमेय संख्या के। आप चाहो तो लैंग्वेज में भी लिख सकते हो, यहाँ पे लिख देना आप चाहो, वैसे आप इतना भी लिख दिए तो काफ़ी है। ओके, बट आप चाहते हो कि और बेहतर से हम लिखें तो आप लिखोगे कि रूट टू एक वो परिमेय संख्या है, जबकि p और q एक पूर्णांक है, यानी कि ये एक परिमेय संख्या है, और कभी भी वो परिमेय संख्या परिमेय संख्या के बराबर नहीं होता है, इसीलिए अतः हमारी मान्यता गलत है। वन बटा रूट टू क्या है, एक उप एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है। वैसे इतना शॉर्ट फॉर्म में लिखोगे तो काफ़ी है, समझ जाएंगे, ठीक है, आपको नंबर नहीं कटेगा आपका, ठीक है। तो यहाँ पर लिखोगे अतः हमारी मान्यता गलत है, अतः हमारी मान्यता यानी कि हमारी सोच, हमारा मानना गलत है, मान्यता गलत है। वन बटा रूट टू क्या है, एक अपरिमेय संख्या ही है, ठीक है, अपरिमेय संख्या है, ठीक है, अपरिमेय संख्या है। हो गया ये आपका प्रूफ, ठीक है, ये आपका प्रूफ्ड हो गया, यानी कि सिद्ध हो गया, ठीक है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री का वन नंबर क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। इसका हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि सेवन रूट फाइव है, इसे हमको सिद्ध करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है सेवन रूट फाइव एक परिमेय संख्या आपको सिद्ध करना है, ठीक है। तो इसके हम जस्ट अपोजिट हम यहाँ पे मान लेंगे। ओके, यहाँ से हम सॉल्यूशन मेरा स्टार्ट होता है, यहाँ से मेरा हल स्टार्ट होता है, यहाँ पे मान लेंगे माना माना सेवन रूट फाइव एक परिमेय संख्या है, जस्ट अपोजिट हम लोग मान लेंगे, है ना। वो परिमेय संख्या बोल रहा था ना सिद्ध करने के लिए, हम उल्टा मान लेंगे, ठीक है। माना सेवन रूट फाइव क्या है, एक परिमेय संख्या है, ठीक है, क्या है जी, एक परिमेय संख्या है। ओके, अगर ये परिमेय संख्या है तो हम लोग जानते हैं कि कोई भी संख्या परिमेय संख्या होता है तो ये बराबर होना चाहिए, उससे उस संख्या को बराबर होना चाहिए पी बटा क्यू के। जहाँ कंडीशन होता है, जहाँ शर्त होता है, जहाँ शर्त भी है कि क्यू यानी कि जो नीचे में नंबर रहेगा ये कभी भी जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। ओके, एवं दूसरा शर्त है कि पी और क्यू, क्यू एक सह अभाज्य संख्या है, ठीक है। ओके, यानी कि अब यहाँ पर आप ये भी लिख सकते थे कि P और Q एक पूर्णांक है, बट उससे ज़्यादा बेहतर ये होगा, ओके, कि ये एक सहअभाज्य संख्या है, क्योंकि सहअभाज्य संख्या से पता चल जाता है कि P बटा Q के फॉर्म में वो है कि नहीं, ठीक है। ओके, पूर्णांक से ज़्यादा बेहतर रहेगा कि आप लिखो सहअभाज्य संख्या है, ठीक है। ओके, अब यहाँ पे हम लोग आते हैं। ओके, अब यहाँ देखिए हम लोग क्या करें, ये देखिए रूट फाइव एक परिमेय संख्या है, तो इस ये सेवन अगर जो हम नहीं रहता, सेवन अगर जो यहाँ पे नहीं दिया हो रहा था तो हम डायरेक्ट हम बोल देते कि वो परिमेय वो परिमेय संख्या बराबर परिमेय संख्या कभी मुमकिन है ही नहीं। इसका मतलब क्या है, रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या, बट यहाँ पे ये सेवन आ चुका है तो सेवन को हटाना हटा देते हैं हम, ठीक है। तो हम यहाँ क्या करते हैं, रूट फाइव बराबर ये सेवन क्या है, इंटू में है, तो उस साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा, यानी कि सेवन के आगे नीचे कुछ नहीं तो एक मान मानते हैं हम लोग, किसी भी संख्या के नीचे कुछ नहीं है भिन्न में तो क्या है, एक है, ओके। अब ये सेव सात बटा एक है तो उस साइड जाएगा तो एक बटा सात हो जाएगा, ठीक है, यानी कि एक बटा सात इंटू पी बटा क्यू, ठीक है, ओके। यहाँ पे आप दिखाना जरूरी नहीं है, मैंने आपको समझाने के लिए बता दिया, ठीक है। अब यहाँ पे आप बताओ पाँच क्या है, रूट पाँच क्या है, एक अपरिमेय संख्या है, और वन बटा सेवन पी और क्यू तो पूर्णांक हो गया, पी और क्यू क्या है, एक परिमेय संख्या है, वन बटा सेवन क्या है, एक परिमेय संख्या है, रूट फाइव क्या है, एक अपरिमेय संख्या है, यानी कि अपरिमेय संख्या कभी परिमेय संख्या के बराबर नहीं होता है। तो यहाँ पे आप लिखोगे इसीलिए अपरिमेय संख्या, क्योंकि रूट फाइव क्या है, अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या नेवर इक्वल टू यानी कि नॉट इक्वल टू कभी भी बराबर नहीं होगा परिमेय संख्या के, ठीक है, परिमेय संख्या, ओके, यानी कि वो परिमेय संख्या कभी परिमेय संख्या के बराबर नहीं होता है, ठीक है। अतः हमारी मान्यता गलत है, अतः हमारी मान्यता गलत है। सेवन रूट फाइव क्या है, सेवन रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है। ये आपका प्रूफ हो गया, यहाँ पर लिख सकते हो सिद्ध हो गया, या फिर इंग्लिश में लिख दोगे प्रूफ, प्रूफ्ड, ठीक है, ये आपका प्रूफ्ड हो चुका है, ठीक है। इसी का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं, ठीक है, इसे आप लिखो, क्वेश्चन नंबर थर्ड हम लोग देखते हैं। चलिए लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड, तीन का क्वेश्चन नंबर थर्ड बोल रहा है, बोल रहा है सिद्ध कीजिए कि सिक्स प्लस रूट टू क्या है, एक अपरिमेय संख्या है, है ना। तो हम लोग क्या करेंगे, जस्ट इसके अपोजिट मान लेंगे, तो मान लेंगे माना सिक्स प्लस रूट टू क्या है, एक परिमेय संख्या है, जस्ट इसका उल्टा हम लोग मान लेंगे, ठीक है। यहाँ पे मान लेंगे माना सिक्स प्लस रूट टू एक क्या है जी, परिमेय संख्या है, मान लिए हम लोग इसको परिमेय संख्या, ओके। चलिए मान लिए। अब हम लोग जानते हैं अगर कोई संख्या परिमेय संख्या होता है तो उससे बराबर होना चाहिए पी बटा क्यू के, जहाँ शर्त होता है, जहाँ कंडीशन होता है, जहाँ की कंडीशन है कि नीचे वाला नंबर यानी कि क्यू जो है कभी भी हर जो हर में जो नंबर रहेगा यानी कि डी डिनोमिनेटर में जो नंबर रहेगा ये कभी भी जीरो के बराबर नहीं होगा, एवं पी और क्यू ये जो P और Q है एक सहअभाज्य संख्या है, ठीक है, एक P और Q एक सह अभाज्य सह अभाज्य संख्या है, ये कंडीशन होता है परिमेय संख्या का, है ना। या फिर यहाँ पे आप ये भी लिख सकते थे कि P और Q क्या है, एक पूर्णांक है, तो पूर्णांक से ज़्यादा बेहतर होगा कि आप लिखो कि जहाँ P और Q एवं P और Q क्या है, एक सह अभाज्य संख्या है, ठीक है, ओके, ये ज़्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए। ओके, अब यहाँ पे हम देखेंगे, अब यहाँ, यहाँ पे हम देख रहे हैं कि रूट टू है, है ना, अगर सिर्फ रूट टू रहता तो हम डायरेक्ट बोल देते हैं कि रूट टू एक उपरिमेय संख्या है और p बटा q क्या है, एक परिमेय संख्या है, तो उपरिमेय संख्या परिमेय संख्या के बराबर कभी नहीं हो सकता है, इसीलिए रूट टू क्या है, एक, एक क्या है जी, एक उपरिमेय संख्या है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखेंगे इस, इस सिक्स को अगर जब हम उस साइड कर लेते हैं तो इधर सिर्फ रूट टू बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, रूट टू को इसी साइड रखते हैं। अब इस सिक्स को, ये सिक्स क्या है, प्लस में है, उस साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस में, यानी minus six, okay okay, minus minus में हो गया, प्लस में था माइनस में हो गया, ठीक है। इसका मतलब ये देखिए रूट, रूट टू क्या है, एक उपरिमेय संख्या है, बताइए रूट टू क्या है, एक उपरिमेय संख्या है। P और Q क्या है, P बटा Q क्या है, एक परिमेय संख्या है। सिक्स क्या है, एक, एक परिमेय संख्या है क्योंकि एक पूर्णांक है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिखोगे कि अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या नेवर इक्वल टू, यानी कभी भी जी बराबर नहीं होगा किसके भाई, परिमेय संख्या के, ठीक है, परिमेय संख्या के, ठीक है, यानी कि वो परिमेय संख्या कभी बराबर नहीं होता है परिमेय संख्या का, ओके, क्योंकि ये सब क्या है, एक पूर्णांक के रूप में है, यानी एक परिमेय संख्या है, जबकि रूट टू क्या है, एक परिमेय संख्या है, ठीक है, इसलिए ये वो परिमेय संख्या कभी बराबर नहीं होगा परिमेय संख्या के, ठीक है। अतः हमारी मान्यता गलत है, अतः हमारी मान्यता, हमारा मानना क्या है, हमारी मान्यता गलत है, गलत है। सिक्स प्लस रूट टू एक अपरिमेय संख्या है, एक अपरिमेय संख्या है, ये आपका हो गया सिद्ध, यानी कि सिद्ध हो गया, या फिर इंग्लिश में लिखो तो लिख दो प्रूव्ड, ठीक है, हिंदी में लिखना चाहते हो तो सिद्ध हो गया लिख दो, और इंग्लिश में लिखना चाहते हो तो प्रूव्ड लिख दो, ठीक है, प्रूव्ड हो गया, ओके। तो इस प्रकार हम लोगों ने एक्सरसाइज 1.3 कंप्लीट कर चुके हैं, ओके। सो इसी प्रकार इसका नेक्स्ट जो कि लास्ट एक्सरसाइज 1.4 है वो भी हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही। आई होप वीडियो को पसंद आया हो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ओके। सो आज के लिए इतना ही। सो thank.